Welcome to Power Racer, मैं हूं आपका दोस्त हर्षित और आज हम बात करेंगे the all new Kia Cerato के बारे में। kia cerato एक मिड साइज sedan car है जो कि डायरेक्टली कंपीट करती है honda civic, hyundai Elantra और जो भी आपको mid size sedan cars India में मिलती है या फिर ग्लोबली मिलती है, उन सभी से ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली कंपीट करती है। इसमें आपको मिलता है काफ़ी अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस। इसकी जो लेंथ है वो है four six four zero millimetre की, यानी कि आपको काफ़ी बढ़िया सेकंड रो में लेग रूम मिल जाता है। अभी आप इसकी जीटी लाइन देख रहे हैं, cerato जीटी लाइन, जिसमें आपको मिलते हैं सेवनटीन इंचेस के काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुकिंग अलॉय व्हील्स। इसमें आपको एक मैं फन फैक्ट बताता हूँ, इसमें आपको सेम इंजन मिल रहा है जो कि आपको hyundai verna में मिलता है। अब आप कहेंगे verna तो under four metre sedan car है और ये एक plus four metre sedan car है, तो ऐसा कैसे हो गया? देखेंगे आज पूरा वीडियो में, क्योंकि इसमें भी आपको वन पॉइंट सिक्स लीटर का पेट्रोल इंजन मिलता है, लेकिन वो गामा सीरीज का इंजन है। Normal M P F I engine मिलेगा, नेचुरली एस्पिरेटेड, कोई भी टर्बो का इसमें यूज़ नहीं किया है। एक सौ अट्ठाईस बी एच पी देता है और एक सौ पचपन N M maximum torque output आपको देगा। फोर सिलेंडर का पेट्रोल इंजन है। अभी इसमें डीजल का कोई भी ऑप्शन मुझे देखने को नहीं मिलता है, लेकिन मैं आपसे बात करूंगा वीडियो में कि इंडिया में इसकी लॉन्चिंग का क्या प्लान है किया मोटर्स का। बाकी आज हमारे सामने इसके तीनों कलर ऑप्शन है। अभी आप इसका ग्रेविटी ब्लू कलर देख रहे हैं, एक वाइट शेड मिलेगा और पीछे आपको एक काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुकिंग रेड कलर भी इसमें देखने को मिल रहा है। बल्कि ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, जिनने मुझे सजेशन दिया था इस वीडियो को बनाने का, तो उनको भी मैं thank you कहना चाहूँगा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को अभी लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी बात करते हैं इस गाड़ी के फ्रंट के लुक से। फ्रंट में अगर आप देख पा रहे होंगे तो आपको इसमें डार्कर शेड ऑफ पूरा क्रोम देखने को मिलेगा, जैसे कि आपको किया स्टिंगर में देखने को मिलता है, काफ़ी प्रीमियम लगता है। यही टोन आपको जो आपकी वेन्यू है उसमें भी देखने को मिलता है, यही शेड ऑफ क्रोम। एक प्रीमियम और एक स्पोर्टी लुक इसको देने की कोशिश की गई है, क्योंकि ये इसकी जीटी लाइन है तो आपको इसमें रेड ट्रीटमेंट्स देखने को मिलेंगे जो कि इसको और बढ़िया बनाते हैं। फ्रंट पार्किंग सेंसर्स देख सकते हैं आप। अब मैं बात कर लेता हूँ एक बार इसकी प्राइसिंग की भी। तो इसकी जो प्राइसिंग अभी आपको देखने को मिलेगी, अगर आप अमेरिकन डॉलर को अपने इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करते हैं तो ये नियर अबाउट आपको थर्टी थाउजेंड डॉलर की पड़ने वाली है, यानी कि honda civic के ब्रैकेट में आपको मिल जाएगी। लेकिन इंडिया में इसके लॉन्चिंग क्या है, क्या कुछ होगा, आगे चल के बात करते हैं। बाकी गाड़ी काफ़ी ज़्यादा कूल लुकिंग है, काफ़ी अच्छी आपको इसमें सनरूफ मिल जाती है, सिक्स एयरबैग्स मिल जाते हैं। इंटीरियर में आपको फुली लेदर का आपको वर्क देखने को मिलेगा, ये भी इसको एक प्रीमियम टच देते हैं। तो वीडियो के साथ आगे बढ़ते हैं। अगर आप बात करेंगे इसके फ्रंट से तो आपको किया की ही डेडिकेटेड इसमें टाइगर नोज ग्रिल देखने को मिलेगी, जो कि इसमें एक करेक्टर ऐड करती है। फुल एल ई डी आपको इसमें हेडलैम्प मिल जाएंगे, क्योंकि ये इसकी जीटी लाइन है तो आपको देखिए फुली रेड आपको इसमें ट्रीटमेंट देखने को मिल रहा है।
किया की ज़्यादातर कार्स का फ्रंट का लुक काफ़ी ज़्यादा आइडेंटिकल होता है। बात कर ले SUVs का, sedans का, या फिर आप अपनी प्रीमियम इनके स्पोर्ट्स sedan की बात करें, उनका भी फ्रंट का लुक ज़्यादातर, क्योंकि इन सब में आपको किया की ही जो आपको आइडेंटिटी टाइगर नोज ग्रिल है वो देखने को मिलती है। जैसे बी एम डब्ल्यू अपनी किडनी ग्रिल्स ऑफर करता है, वैसी किया अपनी किडनी जो आपको इनकी टाइगर नोज ग्रिल है वो ऑफर करती है। अब हम आ चुके हैं इसकी अलॉय व्हील्स की ओर। तो इसमें आपको देखिए प्रीमियम मर्सिडीज़ जो इंस्पायर्ड डिज़ाइन में से कहता हूँ, ये इसके सेवनटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे। Two twenty five section forty five radial seventeen का आपको उसमें टायर मिलेगा। ऑल फोर व्हील्स में आपको डिस्क ब्रेक मिलता है। इसमें इंटीरियर का एक बढ़िया फीचर मुझे ये लगा कि इसमें आपको welcome feature मिलता है इंटीरियर में, जो कि आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। अभी हम देखेंगे जो आपको टर्न इंडिकेटर्स है उसकी पोजीशनिंग कुछ ऐसी देखने को मिलेगी। वो आप ये आपको फुली ब्लैक टैन में मिलने वाला है। एक बढ़िया डिज़ाइन है गाड़ी को। अगर ऐसे देखें तो ये गाड़ी की सनरूफ के साथ पूरा डिज़ाइन आते हुए, तो एक अच्छी लेंथ है इसकी four six four zero millimetre की। ग्राउंड क्लियरेंस आपको इसमें मिलता है वन सिक्सटी एम एम का। अगर आप इसको वाइट शेड में देखना चाहते हैं, ये अभी आप इसकी जी टी लाइन देख रहे हैं, और अगर आप इसकी ई एक्स लाइन देखते हैं तो ऐसा कुछ इसका ई एक्स लाइन आपको मिलने वाली है। इसमें आपको सिक्सटीन इंचज़ के अलॉयज़ मिलेंगे। डिज़ाइन में डिफरेंस है, लेकिन ये वाले बहुत ज़्यादा क्लासिक लग रहे हैं। ये वाले एक फंकी डिज़ाइन है, लेकिन ये ज़्यादा स्पोर्टी लगते हैं। ये देख रहे हैं आप इसकी नॉर्मल, इसमें आपको सनरूफ नहीं मिलेगा। इसकी प्राइस भी काफ़ी कम है कंपेयर टू अगर आप top of the line G T line की बात करते हैं। और ये इसका बेस मॉडल है जिसमें आपको स्टार्ट स्टॉप बटन नहीं मिलता है, लेकिन इसके अलॉयज़ बहुत ज़्यादा स्पोर्टी आपको लगेंगे। ये देखिए रेड कलर है इसका, तो ये और ज़्यादा आपको वैसे ही स्पोर्टी लग रही होगी रेड कलर के हिसाब से। अगर जी टी लाइन में हमें रेड कलर मिलता तो और ज़्यादा देखने को बढ़िया लगता आपको, लेकिन रेड कलर में भी सेम ऐसी ही होगा, क्योंकि वो जी टी लाइन थी उसमें आपको ब्लैक क्रोम का यूज़ देखने को मिला था। यहाँ पर आपको सारे रेड इंसर्ट्स मिले थे, लेकिन ये इसका बेस वेरिएंट है, इसीलिए इसमें इतनी ज़्यादा डिटेलिंग नहीं मिलेगी। हेलोजन हेडलैम्प मिलता है, टॉप ऑफ the line में आपको मिल जाते थे फुली एल ई डी हेडलैम्प्स। ये देख रहे हैं आप इसका साइड की पूरी प्रोफाइल। गाड़ी के अलॉयज़ काफ़ी अच्छे लगते हैं। मैंने आपसे कहा था कि इसमें आपको वन पॉइंट सिक्स लीटर का गामा सीरीज़ का M P F I petrol engine मिलता है, जो कि आपको वेन्यू जो कि आपको verna में भी देखने को मिलता है, one twenty eight B H P और one fifty five N M torque के साथ। इसमें आपको फिफ्टीन इंचेस का अलॉयज़ मिल रहा है, जैसे आपको अमेज में देखने को मिलते हैं इंडिया में। और ये कुछ इनका डिज़ाइन है, ये ज़्यादा सुपीरियर लग रहे हैं। अगर ये सेवनटीन इंचेस में होते तो एक क्लास अहेड हो जाते। इसमें भी आपको रियर में अगर आप देखेंगे तो आपको verna की तरह ही ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलेंगे। तो ये कहीं ना कहीं कम्पीट कर सकती है हमारी इंडिया में, कम प्राइसिंग में भी आ सकती है। तो बताइए आपको कैसा इसके लिए पूरी आपका इसका फ्यूचर आप क्या देख रहे हैं इस गाड़ी का। इसका नाम है किया किराटो, cerato कहता है कोई, किराटो कहता है, एक्सेंट का डिफरेंस होता है, बाकी फीलिंग्स सेम होती है। इंटीग्रेटेड आपको एक स्पॉइलर डिज़ाइन मिलेगा आपको इसमें, ये देखिए एक अच्छा डिज़ाइन दिया गया है इसमें।
रेड कलर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है साइड प्रोफाइल के हिसाब से चले। और ये आपके पास वाइट कलर है, B M W five series की तरह लग रहा है पीछे से। और अब हम चलते हैं इसके top of the line variant में, जिसमें आपको सारे फीचर देखने को मिल जाएंगे। चाहे बात करें इसके काफ़ी स्पेशियस बूट की, जिसमें आपको मिल जाता है इसका one touch smart tail gate, जिसमें आपको डेमो के लिए सूटकेस दिखाया गया है। एक डीप आपको बूट मिलेगा honda civic की तरह ही, स्पेशियस है काफ़ी, लेकिन इसमें आपको लगेज लैंप, जो आपको लगेज बूट लैंप होता है वो नहीं मिलेगा। बाकी यहाँ से आप इसको बंद कर सकते हैं। टेल लैंप्स का डिज़ाइन कुछ आप देख रहे हैं अभी। रियर पार्किंग सेंसर्स आप देख सकते हैं, रियर डिफ्यूज़र देख सकते हैं, और नीचे अगर आप देखेंगे तो आपको पूरा स्पॉइलर असेंबली मिल जाएगी। cerato आपको लिखा हुआ मिलेगा, जीटी लाइन आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखी हुई नीटली। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए अगर आप इस गाड़ी को इंडिया में चाहते हैं तो, उसी से कंपनीज को भी रिस्पॉन्स मिलता है कि कितना कस्टमर इसको पसंद कर रहे हैं। बाकी ये देखिए क्वालिटी अबव the rest, और इसके ही नीचे लिखा हुआ highest ranked compact car in initial quality in the U S. Initial quality का मतलब ये है कि ख़रीदने से पहले, आफ्टर फाइनल क्वालिटी आप समझते ही है, टोयोटास यहाँ रिलायबिलिटी के लिए जानी जाती है, इसके लिए कंपनी ने काफ़ी क्लेवरली उस कोट को लिखा हुआ है। दूसरी ओर अगर आप नीचे देखेंगे तो ये इसके आप अलॉय व्हील्स देख रहे हैं जो कि सेवनटीन इंचेस के है, वन सिक्सटी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस ऑफर किया जाता है cerato में। आप में से कई लोग कंफ्यूज होंगे कि किया की क्रेटा आ गई है, लेकिन ये cerato है जो कि एक sedan car है। वो आप इसका डिज़ाइन आप देख रहे हैं कुछ, ये सनरूफ है, काफ़ी अच्छे तरीके से नीट नीटली डिज़ाइन है। इंटीरियर में आपको मैं एक बार ले चलूँ इसके, तो इंटीरियर आपको फुली नापा लेदर फिनिश मिलने वाला है, बहुत प्रीमियम लगता है। यहाँ पर आपको पूरा सॉफ्ट टच मटेरियल दिया गया है, एक प्रीमियमनेस मिलेगी आपको पूरी। मतलब जितना आपको सिविक का इंटीरियर है वैसा तो कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन एक मार्जिनल मिलने वाला है। जितना आपको वन पॉइंट सिक्स लीटर का पेट्रोल इंजन के साथ एक गाड़ी मिलनी चाहिए उतना सब कुछ मिल जाएगा। लेंथ इसकी ज़रूर आपको four six four zero millimetre है, जो कि आपको सिविक के ही आसपास की लग रही होगी, लेकिन इंजन उतना ज़्यादा बड़ा नहीं दिया गया है। सिविक में आपको one point eight litre engine मिलता है, वो भी आपको बहुत बढ़िया डायरेक्ट इंजेक्शन टेक्नोलॉजी के साथ मिलता है। इसमें वो टेक्नोलॉजी नहीं है, लेकिन सिविक में आपको टर्बो नहीं मिलता है। वहीं Elantra आपको टू लीटर का इंजन ऑफर करती है नॉर्मल वाला। ये पूरा लेदर पैडिंग मिलती है आपको, और आपको इसमें हार्मन कार्डन का पूरा स्पीकर सिस्टम मिलता है, ये भी एक अच्छी बात है। डैशबोर्ड का पूरा डिज़ाइन देख रहे हैं, एक फ्लोटिंग आपको इसमें इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलती है। ये सारे फॉन्ट्स आपको seltos की तरह मिलने वाले हैं सब कुछ।
और किया, एक किया बहुत एक मतलब एक बेंचमार्क क्रिएट करा है इनने अपनी प्रीमियमनेस के लिए। अगर seltos के साथ बात करें तो अच्छी तरीके से बात है। सिक्स एयरबैग्स मिलते हैं आपको सिर्फ जीटी लाइन में। अगर ई एक्स लाइन आपने जो पहले देखी उनमें आपको केवल दो ही एयरबैग मिलेंगे। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल आपको ये मिलने वाले हैं। और इसमें welcome function आता है कि जैसे ही आप इसके डोर को ओपन करेंगे, शायद अभी ये वर्क करे, मैं इसको पहले थोड़ा आगे कर देता हूँ। ये देखिए, मैं इसको ओपन करूँगा, ये पीछे नहीं गई, लेकिन welcome function इसमें अभी वर्क कर रहा था। इसको और ज़्यादा आगे करता हूँ, ये नहीं जा रही है लेकिन वर्क कर रहा था। मैं एक बार इसको बंद करके, ये देखिए पीछे जा रहा है ऑटोमेटिकली। तो ये welcome function है इसका। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि अच्छा बनाती है इसको। अब हम बैठ के देखते हैं इस गाड़ी के अंदर। ये आप पूरा डैशबोर्ड का पूरा व्यू देख रहे हैं। यहाँ आपको पूरा सॉफ्ट टच मटेरियल मिलने वाला है। गाड़ी में अगर आप व्यू की बात करें तो आपको देखिए फ्रंट का डैशबोर्ड पूरा विजिबल हो रहा होगा और काफ़ी अच्छा स्पेस है। सनरूफ आपको इसमें प्रोवाइड की जाती है और इसमें आपको मैनुअल ट्रांसमिशन का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है। दूसरी ओर वेंटिलेटेड सीट्स आपको इसमें दी गई है, लेकिन ऑटोमेटिक के साथ आप ऑटोमेटिक में आपको मिलता है इसमें सिक्स स्पीड का torque converter based automatic system, जो कि आपको seltos के डीजल में भी मिलता है। तो आगे हम इसके इंटीरियर्स में, ये इसकी पूरी आपको मिल जाएगी सिस्टम चेक। और ये देखिए सारा कुछ वही है जैसे आपको मिलता है। बाकी दूसरी ओर ज़्यादा मर्सिडीज़ इंस्पायर्ड आपको एसी वेंट्स मिलेंगे। अपना हेडरूम में दिखाऊं आपको, ये देखिए मेरे हेडरूम को, शोल्डर रूम देखिए। बाकी वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना है। अब तो मैं बार बार कहूँगा क्योंकि काफ़ी लोग मुझसे कह रहे थे कि सब्सक्राइब सब्सक्राइब करो, कहते हो आप लोग, यार कर दिया करो यार, अच्छा नहीं लगेगा आपको। ये आपको ई सी एम कोटेड मिलेगा पूरा इलेक्ट्रोक्रोमिक मिरर के साथ, I R V M automatic interior fully आपको देखिए इसमें। और इसके लिए ना मैनुअल नहीं दी, मैनुअल दी हुई है, ऑटोमेटिक नहीं है। रीडिंग लैम्प्स आप देख सकते हैं, सनरूफ प्रोवाइड की गई है, verna के बराबर ही है, ज़्यादा बड़ी ऐसी कुछ नहीं है। तो ये कुछ है, मैंने आपसे इंजन आपको बता दिया, गामा सीरीज़ का वन पॉइंट सिक्स लीटर का एम पी आई इंजन है इसमें, मल्टी पॉइंट इंजेक्शन। और ये सीट्स आप देख सकते हैं, बकेट सीट्स का फील इसमें दी गई है। एक आर्मरेस्ट आप देख पा रहे होंगे, इसके नीचे स्टोरेज स्पेस है। इससे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी आपको verna फील होगी क्योंकि कम प्राइस में आती है और इंडिया में अभी सेल भी हो रही है। ये सिक्स स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपको पैडल शिफ्टर्स के साथ आता है। यू एस की गाड़ी है यार, पूरा फीचर वाइज सब कुछ पैक्ड गाड़ी है, मतलब मेमोरी फंक्शन भी है देखिए सीट्स में। दूसरी ओर अगर मैं आपको इसकी पीछे ले जाता हूँ अब सेकंड रोज में, तो यहाँ आप देखेंगे इसकी, ये इसकी स्पेशियस सीट्स है काफ़ी, जिसमें आपको अच्छा अंडर थाई सपोर्ट देखने को मिलेगा। यहाँ तो नॉर्मल वही सारे फंक्शन है।
और सेंटर में आपको थोड़ा सा हब मिलेगा जो कि गाड़ी को सॉलिड बनाने के लिए दिया जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो पूरा आपको एसी वेंट्स प्रोवाइड किए गए हैं। ये है पूरे डैशबोर्ड के फ्रंटल व्यू विद सनरूफ और एक रीडिंग लैम्प जो कि एल ई डी है। ठीक है, एक कॉस्ट कटिंग की गई है जिसमें आपको वैनिटी मिरर में आपको हेलोजन वाला बल्ब दे दिया गया है, वो भी आपको इसमें भी आपको ब्लैक लाइट का बैक लाइट का फंक्शन नहीं है। देखिए, और मिडिल पैसेंजर के लिए भी आपको एक हेडरेस्ट मिलता है। Being a sedan car comfortable drive के लिए आपको एक आर्मरेस्ट मिल जाता है इसमें, जो कि अच्छी बात है। यहाँ अगर आप मेरा स्पेस देखते हैं, हेडरूम देखते हैं, तो कुछ मेरा इतना हेडरूम मिलेगा, मेरा शोल्डर रूम मिलेगा। गाड़ी की थर्ड बहुत ज़्यादा है, ये देखिए गाड़ी बहुत ज़्यादा सॉलिड है। अभी तो सनरूफ खुली है इसलिए आपको थर्ड कम फील हो रहा होगा, लेकिन अगर सनरूफ भी बंद कर दिए तो बहुत ज़्यादा आपको इसमें थर्ड फील होगा। देखिए प्रॉपर आपको स्पेस मिल जाता है। लेग रूम देखेंगे तो इतना लेग रूम है, अच्छा लेग रूम है। छियालीस सौ चालीस मिलीमीटर इसकी लेंथ है पूरी, जो कि आपको अच्छी मिल जाती है। लेकिन बस इंजन इसका वन पॉइंट सिक्स लीटर है, पावर फिगर एक सौ अट्ठाईस बी एच पी के है, लेकिन टॉर्क एक सौ पचपन है केवल। अगर एक सौ अस्सी तक जाता तो और ज़्यादा बढ़िया हो जाता इस गाड़ी, इस साइज़ की गाड़ी के लिए। दूसरी ओर ये आपको मैनुअल मिलेगा। यह है इसका वन पॉइंट सिक्स लीटर का gamma series four cylinder petrol engine, सोलह सौ सी सी का इंजन है, फोर सिलेंडर, जो कि आपको एक सौ अट्ठाईस बी एच पी दे रहा है और एक सौ पचपन N M torque. Being a petrol engine इसमें आपको डैम्पनिंग फिर भी दी गई है। बॉनेट इसमें अच्छा हैवी फील हो रहा है अभी, और कोई भी आपको न्यूमेटिक स्टड्स नहीं दिए गए जो कि थोड़ा और आसान बना देते। बाकी किया का लोगो आप देख सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी गुड लुकिंग गाड़ी है। फॉग लैम्प्स की पोजिशनिंग भी देखिए आपको काफ़ी यूनिक दी गई है इस साइड से। और ये एल ई डी हेडलैम्प्स। दूसरी ओर कॉर्नरिंग फंक्शन का ऐसा इसमें कुछ नहीं है। ये इसका वाइट कलर, एक रेड बहुत बढ़िया लग रहा है, और ये इसका ग्रेविटी ब्लू कलर है। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी मिलते हैं ऐसी धमाकेदार नई नई वीडियो के साथ। अगर आपने मेरी किया स्टिंगर की वीडियो नहीं देखी तो मैं आपको किया स्टिंगर एक बार दिखा देता हूँ, क्योंकि सेडान्स की बात चली रही है तो स्टिंगर को कैसे कौन भूल सकता है। ये देखिए किया स्टिंगर, अगर आपने नहीं देखी तो देख लीजिए, अगर देख लिए तो कमेंट करके बताइए कैसी लगी आपको स्टिंगर। ये देखिए Kia Stinger, amazing looking sports sedan car. ये देखिए, ये इसके लिए एक स्पेसिफिक स्टूडियो बनाया गया है जहां इसकी पूरी आपको एक डिटेल मिल जाएगी हर एक चीज़ की। रियर का लुक इस गाड़ी का काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है, तो आपको वो भी दिखाता हूँ रियर का लुक इस गाड़ी का। पीछे से आपको ये मतलब वाला लुक देने वाली, जैसे आपको मैं कहूँ कि पोर्शे देती है या वाला लुक, देखिए एक ऐसे करके डिज़ाइन आता है, बहुत बढ़िया लगता है।
तो ये कुछ है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, सायोनारा, जय सिंगापुर। बाकी यार गाड़ी बहुत ही ये भी शानदार है, और लेकिन अपने बजट में तो यही आएगी, cerato, किराटो या फिर केरेटो, बहुत सारे नाम है इसके, ऐसे कोई बात नहीं। ये रेड है इसका और ये देख रहे हैं आप इसका ब्लू कलर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।